नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में शुरुआत करेंगे दिन भर की कुछ ताज़ा तरीन सुर्खियों के साथ, फिर बात करेंगे हरियाणा की खास खबरों की। राहुल गांधी समेत विपक्ष के कई नेताओं ने नीट प्रवेश परीक्षा को लेकर उठाए सवाल। वहीं दिल्ली आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने दिया बड़ा बयान, कहा नीट की ये परीक्षा मोदी सरकार का घोटाला है, इसे पूरी तरह से रद्द करना चाहिए। बीजेपी पार्टी ने चार राज्यों के चुनाव प्रभारी सह प्रभारी किए नियुक्त। बता दें भूपेंद्र यादव को महाराष्ट्र, धर्मेंद्र प्रधान को हरियाणा तो शिवराज सिंह को झारखंड का जिम्मा सौंपा। स्वाति मालीवाल ने राहुल और शरद पवार से मिलने का मांगा समय, लेटर लिख के कहा मेरे साथ गलत हुआ, मुझे न्याय चाहिए। सीएम हाउस में बदसलूकी मामले में मांगा सपोर्ट। देश के नौ राज्यों में हीटवेव अलर्ट जारी। वहीं यूपी बिहार में गर्मी से 107 लोगों की हुई मौत। उड़ीसा में चार दिन में मानसून पहुंचने की संभावना। आज जारी होगी किसान सम्मान की सत्रहवीं किस्त। pmmodi 9.3 करोड़ किसानों के खाते में ट्रांसफर करेंगे दो दो हजार रुपये। आम जनता पर पड़ सकती है महंगाई की मार, कंपनियां बढ़ा रही हैं दाम। साबुन, हेयर ऑयल, फूड जैसी रोजमर्रा की चीज़ों के रेट दो महीने में दो से सत्रह प्रतिशत तक बढ़े। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में लगी भीषण आग। कार गैरेज में आग लगने से हुए तेज धमाके। फायर ब्रिगेड की चार गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के बाद पाया आग पर काबू। बात करें शेयर बाजार की तो सेंसेक्स तीन सौ चौहत्तर अंक की बढ़त के साथ सतहत्तर हजार तीन सौ छियासठ पर पहुंचा। वहीं निफ्टी तेईस हजार पाँच सौ उनासी के स्तर पर पहुंचा। आज सोने में रही गिरावट तो वहीं चांदी हुई महंगी। सोना एक सौ दस रुपये गिरकर बहत्तर हजार दो सौ बीस पर आया तो चांदी इक्यानवे हजार पाँच सौ रुपये प्रति किलोग्राम बिकी। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियां। बात करते हैं हरियाणा की खास खबरों की। हरियाणा में भीषण गर्मी को देखते हुए सरकार ने सभी रोडवेज बसों में यात्रियों के लिए पीने के पानी की व्यवस्था कराने के निर्देश दिए हैं। दरअसल प्रदेश में आसमान से आग बरस रही है। मौसम विभाग के मुताबिक 20 जून से राज्य में लू का प्रकोप पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। उसके बाद हरियाणा में नमी वाली हवाएं आएंगी जो पसीने वाली गर्मी बढ़ाएंगी और मानसून के लिए रास्ता बनाएंगी। बता दें कि मौसम विभाग ने बताया कि पश्चिम हवाओं की वजह से हरियाणा समेत पूरे उत्तर भारत में तापमान सामान्य से ज़्यादा दर्ज किया जा रहा है और लू का भी प्रकोप जारी है। अब इन हवाओं में ब्रेक लगने वाला है। 18 जून से एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो रहा है जो राहत के बौछारें लेकर आएगा। पहले दिन इसका असर सिर्फ पंजाब व हरियाणा के दो हिस्सों में देखने को मिलेगा। इससे 19 और 20 जून को हरियाणा के कई इलाकों में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। अभी फिलहाल तीन दिन अधिकतम तापमान में ज़्यादा गिरावट नहीं आएगी, मगर उसके बाद तीन से चार डिग्री तक तापमान नीचे गिरेगा।
हरियाणा की रोहतक सीट से नवनिर्वाचित कांग्रेस सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने अग्निवीर योजना का नुकसान बताते हुए कहा कि हरियाणा में हर साल साढ़े पाँच हजार युवा देश की सेना में स्थायी नौकरी के लिए चुने जाते थे, मगर अग्निवीर योजना लागू होने के बाद अब तक सिर्फ 900 युवाओं ने ही स्वयं को अग्निवीर बनने के लिए आगे किया है। दरअसल कांग्रेस सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि इंडिया गठबंधन पूरे देश में लागू अग्निपथ योजना को किसी सूरत में स्वीकार नहीं करेगी। साथ ही कहा कि कांग्रेस लोकसभा में अग्निपथ योजना को वापस लाने की निर्णायक लड़ाई लड़ेगी। अग्निपथ योजना को लागू कर सरकार वन रैंक वन पेंशन की बजाय नो रैंक नो पेंशन की नीति पर आ गई है। वहीं इस योजना को लागू कर सरकार हर साल एक हजार चौवन करोड़ की बचत करना चाह रही है, जबकि उसे देश की सेनाओं, देश की सुरक्षा और देश के युवाओं के हितों से कोई लेना देना नहीं है। दीपेंद्र ने कहा कि देश की सेना में पक्की भर्ती से कम पर कांग्रेस नहीं मानेगी। बताते चले कि नई दिल्ली स्थित कांग्रेस मुख्यालय में मीडिया से बातचीत करते हुए रोहतक के सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि अग्निपथ योजना ना तो देश की सुरक्षा के हित में है और ना ही युवाओं के लिए लाभकारी है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की ग्रुप सी और डी भर्तियों को पूरा करने के लिए हरियाणा सरकार ने तैयारियां तेज कर दी हैं। दरअसल पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट द्वारा ग्रुप सी और डी पदों की भर्ती में सामाजिक आर्थिक मानदंड को असंवैधानिक करार दिए जाने के बाद अब हरियाणा सरकार सुप्रीम कोर्ट जाने की तैयारियों में है। वहीं इसके लिए सरकार ने अपने टॉप के कानूनविदों से पूरा केस तैयार कर लिया है। संभावना है कि अगले माह सरकार सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले के खिलाफ अपील दायर करेगी, क्योंकि फिलहाल अभी सुप्रीम कोर्ट की छुट्टियां चल रही हैं और 8 जुलाई से सुप्रीम कोर्ट फिर से खुलेगा। बताते चले कि हरियाणा सरकार ने तय कर लिया है कि हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में रिव्यू केस दर्ज नहीं किया जाएगा। बताते चले कि हरियाणा सरकार ने तय कर लिया है कि हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में रिव्यू केस दायर नहीं किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट में जाने का एक ही रास्ता है। वहीं इस पूरे मसूदे को मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी को दिखा दिया जा चुका है। हरियाणा में विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी सरकार ने बिजली उपभोक्ताओं को बड़ा तोहफा दे दिया है। अब बिजली के बिलों पर मासिक रेंट नहीं लिया जाएगा। यूनिट हिसाब से जो बिल आएगा वही बिल भरना होगा। दरअसल हरियाणा में घरेलू बिजली उपभोक्ताओं से अब मासिक न्यूनतम शुल्क नहीं लिया जाएगा। ये चार्ज अब समाप्त कर दिया गया है। बिजली बिल अब खपत की गई यूनिट की संख्या के आधार पर ही आएगा, जिसका मुख्यमंत्री सैनी के हवाले से आधिकारिक बयान जारी कर दिया गया है। इसमें कहा गया है कि अब राज्य के लोगों को बिजली की खपत की गई यूनिट की संख्या के आधार पर ही बिल मिलेगा, जिससे बिजली उपभोक्ताओं को बहुत राहत मिलेगी। हरियाणा में प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत एक लाख अस्सी हजार रुपये से कम वार्षिक आय वाले गरीब परिवारों को छत पर सोलर प्लांट लगाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा साठ हजार रुपये की सब्सिडी प्रदान की जाएगी। साथ ही राज्य सरकार की ओर से पचास हजार रुपये की सब्सिडी देने को भी कहा गया है। लोकसभा चुनाव के बाद अब प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तैयारियों में राजनीतिक दल जुट चुके हैं। इसी क्रम में प्रदेश के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता राज्य मंत्री विशंबर वाल्मीकि ने बुढ़ापा पेंशन के संकेत दिए हैं। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार इस समय तीन हजार रुपये मासिक पेंशन दे रही है। साथ ही कहा कि पेंशन में बढ़ोतरी के संबंध में कोई निर्णय लिया जाएगा। दरअसल बता दें कि हरियाणा सरकार ने विधानसभा चुनाव से पहले बुढ़ापा पेंशन बढ़ाने का संकेत दिया था। बताते चले कि वाल्मीकि ने कहा कि भाजपा सरकार इस समय तीन हजार रुपये मासिक पेंशन दे रही है और सरकार ने अपने चुनाव घोषणा पत्र में जनता से ये वादा किया था जो पूरा कर दिया है। लेकिन जिस तरह से पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा आए दिन छह हजार रुपये मासिक पेंशन देने की बात कहकर जनता को बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं, उसके मद्देनजर मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी से मिलकर पेंशन में बढ़ोतरी का तोहफा जनता को देने के संबंध में कोई निर्णय लिया जाएगा। बताते चले कि चंडीगढ़ में मीडिया के सवालों पर जवाब देते हुए राज्य मंत्री विशंबर वाल्मीकि ने बताया कि इस समय भाजपा सरकार इकतीस लाख पचास हजार लोगों को मासिक पेंशन दे रही है। अगले महीने करीब अस्सी हजार लोगों की उनकी पात्रता के आधार पर स्वयं ही उनके खातों में पेंशन आनी आरंभ हो जाएगी। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ हरियाणा की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही कुछ ताज़ा खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।